नमश्कार स्वागत है आपका एस्टोडे की विशेश रिपोर्ट में आज हम आपको हमिर्पु विदानसवक शित से CPIM के उमीदवार अनिल मनकोटिया से मिलाएंगे सबसे पहले तो अनिल मनकोटिया आपका एस्टोडे में स्वागत है, आप परचार कर रहे हैं कैसा रिस्पोंज आपको लोगों का मिल रहा है बहुत अच्छा रिस्पोंज लोगों का है, अशिरवा लोगों का मिल रहा है और हमने जिस तरीके से चुनाव लड़ने का जो नियने ने लिया था जब तो गौउं गौउं के अंदर लोगों का जो अशिरवाद जब हम पहले लेने के तो एक विकल्ब जो लोगों को चाहिए था जब हमने अपनी बात हमारी समझ जिस तरीके से हम लोग लगतार आम लोगों की लड़ाई लड़ने काम हमेरे पूर के अंदर कर रहे हैं तो लोगों का बहुत ज्यादा रिस्पॉंस अच्छा रिस्पॉंस अशीरवाद पहले से ही मिलना शुरू हो गया था और आज जब जुनाव नजदीक आ रहा है तो हम लोग देख रहे हैं जब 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 जैसे जिस भी गौओं के दर हम जाते हैं लोग अपने आप वो सारी त्यारी खुद गौओं के अंदर कर रहे हैं और उन्होंने अपने आप ही एक जो कैमपेन जो है, आम जो महिंतकश लोग हैं गौउंग के अंदर, वो सारी तयारी वो है, इस CPM के फेवर में, अनिलमन कोटी के फेवर में हैं, उन्होंने तयारी शुरू कर दी है साथ ही आप लोगों से मिल रहे हैं तो लोग अपनी समस्याइं भी आपको बता रहे होंगे हमिरपूर में ऐसी कौन से समस्याइं जो जाद तर आपके सामने आ रहे हैं हमिरपूर के अंदर हर वर की अपनी अलग-अलग समस्याइ है शहर की अलग समस्याइ है गौहों की लक्स मस्या है, नौजानों की लक्स मस्या है, महिलाओं की लक्स मस्या है करमचारियों की लक्स मस्या है, बजूरूगों की लक्स मस्या है गौहों के अंदर जो सबसे जो अगर जो सबसे जरूरी महत्वपूर्ण चीज जो हमने नोटिस की है बहुत ज़्यादा बज़ूरूग ऐसे हैं जो जिनको पेंशन की ज़ूरत है और सरकार ने जो पेंशन की उमर वो असी साल जो घोशित की है मैं यह समझता हूँ कि हमने अपने अलेक्शन मैनिफेस्टों के अंदर विस्टीच को मेंशन किया है कि पेंशन की उमर साठ साल करने के लिए जो हम विदान सबा के अंदर लड़ाए लड़ेंगे और उसके साथ साथ जो नौजवनों की समस्या हैं हमाचल प्रदेश के अंदर जिस तरीके से कॉंगरेस और भाजपा की सरकारे रही है पेंशन जो उनको कॉंट्रक्ट जो पॉलिसी जो सरकार ने बनाई है जिस तरीके से ठेका परता के तहर जो है वो नोखरियां देते हैं हमें समझते हैं कि स्थाई रोजगार के लिए नौजवनों को रोजगार दिलाने के लिए लड़ाए लड़नी पड़ेगे और उसके साथ साथ जो एक और चीज हमने नोटिस की है हमारे हिमाचल प्रदेश को 1989 से पहले स्पेशल राज्य कोटा फोज के अंदर होता था और हम देखते हैं कि पहले हर घर से कोई ना कोई आर्मी के अंदर होता था और अब जिस तरीके से विरोजगारी का दोर है जिस तरीके से जो नौजवान विरूधी सरकार नीतिया सरकार ने बनाई है हम यह समझते हैं वो स्पेशल राज्य कोटा उसको वापिस लेने के जुरूरत है और वो कोटा वापिस लेने के लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे ताकि हमारे हिमाचल प्रदेश की रफेंट अफ नौजवान हैं उनको जो है फौज में जाने के लिए जो है ज़्यादा संक्या में नौजवान जो है वहाँ पर फौज में जाकर इस देश की सेवा करें उसके लिए भी हम लोग लड़ाई लड़ेंगे साथी अगर बात की जाए तो नौजवान कुछ ऐसे भी हैं जो फौज में इंटरस्ट नहीं रखते हैं जहां तक फौज में इंटरस्ट अकने वाले युवाओं की बात है वो तो चले जाएंगे लिए इसके अलावा कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने शेहर में अपने गाउं में रहकर काम करना चाहते हैं उनके लिए क्या रण नीती बनाई है अपने इसको लेकर हमारे अलगसे उसको लेकर अजंडा है हमारे पार्टी के अंदर चीज को लेकर चर्चा है अभी हमिरपूर के अंदर जो है हमाय। प्रदेश के अंदर जो है जिसकी भी सरकार रही है रोजगार पैदा करने को लेकर कोई ऐसी नीतिया है अपलाई नहीं की मैं समझता हूँ कि अगर हमिरपुर की ही बात की जाए हमिरपुर के अंदर जो है कोई इंडस्ट्री जो है यहां पर लगाई जाए जिसके तहर जो है कि शेतर के अंदर ही रोजगार पैदा किया जाए कुछ ऐसा नीती वहां पर लाई जाए ताकि नौजवनों को यहीं पर जो है वो नोकरी मिले आईटी के शेतर में या किसी मेडिकल फील्ड के शेतर में या बहुत सारे ऐसे इस आधनिक दुनिये के अंदर जो है आधनिक अलग अलग इंटरेस्ट में नौजवनों के रहते हैं तो वो सारी चीजें जो है लेकिन उसके लिए जुरूरी है कि विधान सभा के अंदर पहुंचा जाए लोगों का जिस तरीके से नौजवनों का स्पेशली हमिरपूर के अंदर इस तरीके से रिस्पॉंस है अभी हम जब गे अभी पिछले गाउं के अंदर तो वहां एक महिला मिली वो उससे तना ज्यादा परिचित नहीं थे लेकिन वो मीटी के अंदर आई और उसने एक बड़ी चीजी बात बोली कि मुझे मेरे बेटे ने जो है वो ये बोला कि इस बार द्राटी हो थोड़े का बटन द चाहिए तो एक अच्छा महौल जो है हमिरपूर के अंदर बना है किन मुद्धों को लेकर जो है आप जंता के बीचारे हैं जंता अभी आप इस चीज़ को समझने का प्रयास करें जिस तरीके से अभी अगर तीन साल पहले के अगर मैं बात करता हूं जब मोदी जी प्रधा प्रधानी सरकार बहुत हुई महंगाई बिरोजगारी यह सारे नारे उने दिये और आज हम क्या देखते हैं जब गौओं के अंदर शहर के अंदर हम जाते हैं महंगाई बड़ी है जी अस्टी आने के बाद बिरोजगारी भी बड़ी है नोटवंदी के बाद और भरष्ट जी जो है उनमें उनको वो हासिल करने में उनके लड़ाय लड़ने में वो नाकाम रही हैं और वो सारे मुद्धे जितने वी जो वो लोग सिरफ कागज हों जो है हम लोग वहां पर उनकी लड़ाई लड़ रहे हैं और लोग इस बात को समझ रहे हैं कि उनकी सही माईने में उनकी लड़ाई लड़ने वाले लोग कौन है और इस तरीके के जो मुद्दे हैं हम उनको और भी ज़्यादा जो उनके गौँगाँ के अंदर लग जो उनके मुद्दे हैं सड़कों की समस्या है शेहर में पानी की समस्या है विजली की भी कहीं कहीं समस्या है तो इन सारी समस्या को यह हमारे election के अंदर मुद्दे हैं और मतर मुद्दे नहीं है इनको लेकर इनको जीदने के बाद इनको लेकर कैसे लड़ाये लड़नी है वो सारी चीजें जो हैं हमारे अजंडे में रहेंगी और मैं समझता हूँ कि अगर जनता जिस तरीके से हमारे को रिस्पॉंस कर रही है उनको विश्वास हमने उन्होंने हमारे उपर काइम किया है जब हम परच पाकी तो उनका हमेशा देखा गया है कि हमिरपूर में जो है वो उनका जनाधार रहा है तो आपको क्या लगता है कि उनके सामने इस वक्त चुनाबों में कितना जो है वो सीपी आइम जो है वो टिक पाएगा देखिए हमिरपूर के अंदर लोगों के पास लोगों को जिस जरूरती कॉंग्रेस भाजपा से सभी लोग दुखी है हर वर्ग उनकी नीतियों से दुखी है और जिस तरीके से एक विकल्प जो है हम लोग ने उनके सामने रखा है लगातार को उनके बीच में जाती है मैं समझता हूँ कि हनिलमन कोटिया एक उनके बीच का किनिटेट है उनका जैसे जो अगर आज से पहले अगर आप देखेंगे तो साहब लोग उनको बोलते हैं सारे हम लोग हमारे बीच में और उनके बीच में एक बेसिक डिफरेंस है हम सेवक के तोर पर जो है चुनाव लड़ रहे हैं और वो अगर साहब लोगों से जब वो चुनाव जीते हैं चंता को उनसे मिलना मुश्किल होता है बहुत समस्या जो है लोगों को अपनी फर्याज हमारा हमिरपूर के अंदर जो अपना एक दफ्तर है लोग लगातार वहां पर जो है अपनी समस्याओं को लेकर आते हैं और जो स्ट्रक्चर हमने विधान सबक्षेतर के अंदर ड्वल्प किया है बनाया है लोगों को एक असान तरीके से जो है अगर हम जीते हैं तो लोगो को बहुत असान है वो सारी चीज़ें को कि गौओं-गौओं के अंदर हमारा ढांचा अगर जीते हैं तो हमें मालूम है कि फलाने गौओं के अंदर फलानी समस्या है कॉंग्रेस भाजपा के अंदर इस तरीके का वो मैं सबस्तों उनका काम करने का तौर तरीका बिल्कुल डि से दुखी होकर जो लोगों को विकल्ब चाहिए था तो मैं अपने आपको इस वक्त जो है एक मजबूत सिती के अंदर समस्ता हूं और निश्ची तोर पर जो है इस बार विधानसभा के अंदर हमिरपूर विधानसभा क्षेतर से ये लाल जंडा ये मेहनत का जंडा जंडा उनके बारे में क्या रणनीती है देखिए सीटू मातर किसी एक वर्ट तक सीमित नहीं है करमचारी के अंदर सीटू का संगठन है आंगनवाडी के अंदर है कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के अंदर है मनरेगा के अंदर है हाला कि आपका प्रशन सही है कि हम इरपूर के अंदर जो है जो पिछले काफी लंबे समय से चाय अंगनवाडी है मीड़े मील वरकर है आशा वरकर है मनरेगा है या ध्याड़ी मजदूरी करने वाड़े लोग है करमचारी है उनकी लड़ाई हम लड़ रहे हैं निश्ची तोर पर जो है जितना भी जो महिंतकश हवाम है हम उनकी लड़ाई जो है आने वाले टाइम के अंदर और ज्यादा मजबूत करेंगे और अगर विधानसवा के अंदर जाते हैं तो निश्ची तोर पर जो है चाहे वो अंगनवाडी वरकर है चाहे वो मनरेगा वरकर है उनकी ध्याड़ी की जो बात है उसको पूरा करने के लिए हम लड़ाई लड़ेंगे और ये कोई बहुत टफ काम नहीं है मैं समझता हूँ अगर इसको लेकर सरकार के उपर दवा बनाया जाए सरकार को नीती बनाने को लेकर दवा बनाया जाए केरर का एक्जामपल आपके सामने है वहां पर मनरेगा की जो ध्याड़ी है पूरे देश में सबसे ज़्यादा साड़े तिन सो रपया देड़ी वहां पर मिलती है हिमाचल ब्रदिश के अंदर हिमाचल की सरकार मातर एक सो नासी रपया देड़ी मनरेगा के अंदर देती है मिड़े मील के अगर बात की जाए मिड़े मिल जो वर्कर है उनको बारा हजार पया अंग महित कश्च लोग हैं, उनके हक में नीती बनाने के लिए जो है, को लेकर जो है वहां पर लड़ाए लड़ेंगे. क्या प्रात्मिकता हैं आपके रहेंगे? मैं आपको पहले ही इस चीज़ को लेकर ये बता चुका हूँ कि प्रात्मिकता हैं ये जो हमिरपुर वितान सबक्षेतर का जो संपूर्ण विकास है उसमें हर वर की लग समस्या है नौजवनों को लेकर लग से अजंडा मुझूर्गों को लेकर लग से अजंडा महलाओं को कर जो है अलग से वो सारी चीज़ा निए उनकि समस्यां को इस तरी काने क्य events प्रेटी पर रहेंगे हमिरपु शहर में बहुत सारी प्रॉबलम्स है तो उनके लिए क्या प्लानिंग है आगे कि अगर आप बिधायक बनते हैं तो हमीरपूर शहर की जो समस्याई है उनको किस तरह से सूजाएंगे हमीरपूर शहर की जो मुखिता जो समस्या रही है पिछले काफी लंबे समय से पानी के एक बहुत बढ़ी समस्या है निश्ची तोर पर कोई भी समस्या जो है though तब तक बढ़ी होती तो अगर वो खुद वहां पर स्टैंड लेता है, खुद वहां पर जो है, उस समस्या को लेकर इनिशेटिव अगर लेता है, उस समस्या को पहचानने का प्रयास करता है, चाहे वो रास्ते की समस्या है, चाहे वो सड़क की समस्या है, और निश्ची तोर पर उस समस्या दूर ह जो है उसका एक mindset होना चाहिए वो एक initiative होना चाहिए और उसमें वो पूरा उसको लेकर जब दम अगर होगा तो निश्ची तोर पर जो है वो सारी समस्यां दूर होगी अपनी जीत को लेकर कितने से शक्त हैं आप मैं अपनी जीत जो है ये पूरी जितनी भी हमीरपूर विधानसपक शेतर की जो आम अवाम है मेहिंतकश अवाम है उसकी जीत को लेकर जो है पूरी तरह आश्वस्त हूं और निश्ची तोर पर जो है इस बार एक बहुत बड़ा बदलाब समपूरन बदलाब कांग्रेस भाजपा के आलावा जो विकलप के तोर पर हमने कम्शनी की तरफ से हमने निश्ची तोर पर जो है आम जन्ता की लड़ाई इस बार जीत की जो लड़ाई बड़े लम्बे टाइम से उनको विकलप नहीं मिल रहा था तो निश्ची तोर पर जो है इस बार हम लोग विदानसा वगंदर जनता के शीरिवास से पहुंचेंगे शुक्रिया मनकोटिया जी आपने हमसे बात की तो आपने देखा कि अनिल मनकोटिया ने जो है वो अपनी जीत का दावा किया है साथ ही इनोंने यूबाओं मेहिलाओं और बज़र्गों के लिए भी बहुत से काम करने के दावे किये हैं कैमरामेन सुमीत के साथ मीनाक्षी एस्टूर नियूस हमिरपूर